Hi everyone, मैं हूं शहजाद और आप देख रहे हैं technical market. दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखेंगे basic command in epsilon editor. एक बार आप सभी का फिर से स्वागत है, मैं हूं शहजाद और आप देख रहे हैं technical market. दोस्तों, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, ये बिल्कुल फ्री है। इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के जस्ट नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है, इसे क्लिक करना ना भूलें। तो मैं बात कर रहा था basic command in epsilon editor. दोस्तों, अगर आप epsilon editor पे काम करना चाहते हैं तो आपको कुछ बेसिक commands पता होनी चाहिए, कुछ बेसिक शॉर्टकट्स आपको पता होना चाहिए। तो चलिए सीख लेते हैं कि बेसिक commands क्या हैं, बेसिक शॉर्टकट्स क्या हैं epsilon editor पे काम करने के लिए।
सबसे पहले आप epsilon editor को ओपन करेंगे। मैं यहाँ पे ऑलरेडी ओपन कर रखा हूँ, तो आप यहाँ देख सकते हैं। नेक्स्ट हमारा है select whole document in upward direction. आप जिस डॉक्यूमेंट पे काम करते हैं, आप जिस फाइल पे काम करते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आप पूरी कंटेंट को सेलेक्ट करना अपवर्ड डायरेक्शन में, तो आप इजीली कर सकते हैं।
Select whole document in upward
direction का कमांड होता है ऑल्ट शिफ्ट अप एरो। आप ऑल्ट शिफ्ट के साथ अप एरो को प्रेस करके आप पूरी कंटेंट को सेलेक्ट कर सकते हैं। अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा जो कर्सर जो है वो स्टार्टिंग पॉइंट पे है, इस डॉक्यूमेंट के स्टार्ट पॉइंट पे है। अब मैं इस कर्सर को थोड़ा सा नीचे लाता हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा कर्सर यहाँ पे है। अब मैं यहाँ से ऊपर के कंटेंट को सेलेक्ट करना चाहता हूँ, तो इसके लिए आप सिंपली ऑल्ट शिफ्ट के साथ अप एरो को प्रेस करेंगे। तो चलिए प्रेस करके देखता हूँ। आप यहाँ से ऑल्ट शिफ्ट के साथ अप एरो को प्रेस करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका कर्सर जहाँ पे था उसके ऊपर के कंटेंट को सेलेक्ट करने के लिए आप यहाँ पे ऑल्ट शिफ्ट अप एरो का यूज़ किया और आप इजीली देख सकते हैं कि आपका कंटेंट जो है वो सेलेक्ट हो चुका है। अब आप मान लीजिए कि आपका कर्सर जो है वो इस डॉक्यूमेंट के सबसे नीचे है, एंड ऑफ the document पे। यहाँ से आप पूरी कंटेंट को सेलेक्ट करना चाहते हैं तो सिंपली आप ऑल्ट शिफ्ट के साथ अप एरो को प्रेस करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं पूरे कंटेंट को आप सेलेक्ट कर चुके हैं। तो आप का कर्सर किसी भी पोजीशन पे है और आप चाहते हैं कि उस पोजीशन से ऊपर के सारे कंटेंट को सेलेक्ट करना, तो आप इस कमांड से इजीली कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा है select whole document in downward direction.
आप जिस डॉक्यूमेंट पे काम करते हैं, जिस फाइल पे काम करते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आपका कर्सर जहाँ पे है उससे नीचे के डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट करना, तो आप इजीली कर सकते हैं। Select whole document in downward direction का कमांड होता है ऑल्ट शिफ्ट डाउन एरो। आप ऑल्ट शिफ्ट के साथ डाउन एरो को प्रेस करके ईजिली आप सेलेक्ट कर सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अभी मेरा कर्सर जो है वो यहाँ पे है। मैं चाहता हूँ कि इसके नीचे का कंटेंट जो है वो सेलेक्ट हो जाए, तो आप सिंपली ऑल्ट शिफ्ट के साथ आप डाउन एरो को प्रेस करेंगे। तो चलिए मैं करके देखता हूँ। आप ऑल्ट शिफ्ट के साथ डाउन एरो को प्रेस करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका जहाँ पर कर्सर था उसके सारे नीचे के कंटेंट सेलेक्ट हो चुका है। अब आप मान लीजिए कि आपका कर्सर यहाँ पे है और आप चाहते हैं कि इसके नीचे के सारे कंटेंट को सेलेक्ट करना, तो आप सिंपली ऑल्ट शिफ्ट के साथ डाउन एरो को प्रेस करके इजीली सेलेक्ट कर सकते हैं, ऑल्ट शिफ्ट डाउन एरो। ठीक है, आपका कर्सर जिस पोजीशन पे है, अगर आप उस पोजीशन से ऊपर के कंटेंट को सेलेक्ट करना है तो सिंपली आप ऑल्ट शिफ्ट के साथ अप एरो को प्रेस करके सेलेक्ट कर सकते हैं। आपका कर्सर जिस पोजीशन पे है, अगर आप चाहते हैं कि उसके नीचे के कंटेंट को सेलेक्ट करना, तो सिंपली आप ऑल्ट शिफ्ट के साथ डाउन एरो को प्रेस करके सेलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा है कि आप जिस डॉक्यूमेंट पे, जिस फाइल पे काम करते हैं, उस डॉक्यूमेंट के स्टार्टिंग पॉइंट पे जाना है, तो आप उसके लिए कमांड होता है कंट्रोल के साथ आप होम प्रेस करेंगे, कंट्रोल होम के साथ आप उसके स्टार्टिंग पे पहुंच जाएंगे। नेक्स्ट हमारा है कि उस डॉक्यूमेंट के एंड पे आप किस तरह जा सकते हैं। तो जिस डॉक्यूमेंट पे आप काम कर रहे हैं, जिस फाइल पे, उसके एंड पोजीशन पे अगर आना है, उसके लिए आप कंट्रोल एंड के साथ आप प्रेस करेंगे, कंट्रोल एंड से आप उसके सबसे नीचे आ सकते हैं। तो कंट्रोल होम के साथ आप सबसे ऊपर जा सकते हैं, बिगिनिंग ऑफ the document और कंट्रोल एंड। आप यहाँ पे देख सकते हैं कंट्रोल होम से ऊपर गए, कंट्रोल एंड से आप नीचे आए। तो इस तरह से आप इजीली ऊपर और नीचे आ सकते हैं। नेक्स्ट हमारा है ओपन डबल विंडो। अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके पास सिंगल विंडो ओपन है, एक विंडो ओपन है। मैं चाहता हूँ कि दो विंडो ओपन करूँ, तो दो विंडो ओपन करने के लिए आपके पास दो तरीका है, या तो आप हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में इसको ओपन कर सकते हैं या वर्टिकल डायरेक्शन में ओपन कर सकते हैं। अगर आप हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में डबल विंडो ओपन करना चाहते हैं तो उसका कमांड होता है Ctrl+X2। Ctrl+X के साथ आप 2 प्रेस करेंगे तो आपका डबल विंडो ओपन होगा हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में। तो चलिए देखते हैं ओपन करके। तो आप Ctrl+X के साथ सिंपली प्रेस करेंगे 2, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके पास दो विंडो ओपन हो गया, दोनों विंडो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में ओपन हो चुका है। नेक्स्ट हमारा है कि डबल विंडो को ओपन करना है इन वर्टिकल डायरेक्शन में। अभी मैंने देखा कि हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में विंडो को कैसे ओपन करते हैं, अब मैं देखूंगा कि वर्टिकल डायरेक्शन में आप किस तरह से ओपन कर सकते हैं। वर्टिकल डायरेक्शन में डबल विंडो ओपन करने के लिए कमांड होता है Ctrl+X5। Ctrl+X के साथ आप 5 को प्रेस करेंगे तो ये वर्टिकल डायरेक्शन में आपका डबल विंडो ओपन हो जाएगा। तो चलिए करके मैं देखता हूँ। Ctrl+X के साथ आप 5 प्रेस करेंगे तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके पास दो विंडो ओपन हो चुका है, ये दोनों विंडो वर्टिकल डायरेक्शन में ओपन है। तो इस तरह से आप हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में और वर्टिकल डायरेक्शन में डबल विंडो ओपन कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा है कि डबल विंडो को आप क्लोज कैसे कर सकते हैं। डबल विंडो आपका हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में हो सकता है या वर्टिकल डायरेक्शन में हो सकता है, लेकिन क्लोज करने के लिए जो कमांड होता है वो Ctrl+X0 होता है। आपका विंडो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में ओपन हो या वर्टिकल डायरेक्शन में ओपन हो, इससे फ़र्क नहीं पड़ता है। क्लोज करने का एक ही कमांड है Ctrl+X0। Ctrl+X के साथ आप 0 प्रेस करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले मैं दो विंडो ओपन करता हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके पास दो विंडो ओपन है, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में है और मुझे इसे क्लोज करना है। तो आप सिंपली Ctrl+X के साथ आप 0 प्रेस करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका विंडो क्लोज हो चुका है। अब हम देखते हैं कि मेरा विंडो अगर वर्टिकल डायरेक्शन में है डबल विंडो, तो मैं उसे क्लोज कैसे करता हूँ। Ctrl+X के साथ मैं 5 करूँगा, मेरा विंडो जो है वो ओपन है वर्टिकल डायरेक्शन में और मुझे डबल विंडो को क्लोज करना है। आप सिंपली Ctrl+X के साथ आप 0 प्रेस करेंगे। तो इस तरह से आप डबल विंडो को क्लोज कर सकते हैं। आपका window horizontal double window open हो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में या वर्टिकल डायरेक्शन में, आपका क्लोज करने का एक ही कमांड है Ctrl+X0। Ctrl+X के साथ आप 0 प्रेस करेंगे। आप जिस विंडो को क्लोज करना है आपको कर्सर उस विंडो में रखना होगा। नेक्स्ट हमारा है जंप इन सिंगल विंडो।
अगर आप एक से ज़्यादा विंडो ओपन किए हुए हैं, विंडो आप हॉरिजॉन्टल ओपन किए हुए हैं या वर्टिकल ओपन किए हुए हैं, इससे फ़र्क नहीं पड़ता है। अगर आप एक से ज़्यादा विंडो ओपन किए हुए हैं, सपोज़ आप 3-4 विंडो ओपन किए हुए हैं और आपको सिंगल विंडो पे रहना है, तो आप किस तरह करते हैं। सबसे पहले आप 3-4 विंडो ओपन कर लें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके पास 4 विंडो ओपन है। तो अगर आपको सिंगल विंडो रखना है, एक विंडो रखना है, तो इसके दो तरीका है। पहला जो तरीका है, आप कंट्रोल एक्स के साथ 0 प्रेस करेंगे तो अभी आप देख सकते हैं 3 विंडो बचे। फिर अगेन आप कंट्रोल एक्स 0 करेंगे, 2 विंडो अभी भी ओपन है, कंट्रोल एक्स 0 करेंगे, उसके बाद आप सिंगल विंडो पे पहुंच चुके हैं। लेकिन एक शॉर्टकट जो कमांड होता है वो होता है कंट्रोल एक्स के साथ आप 1 प्रेस करेंगे तो आप डायरेक्टली सिंगल विंडो पे पहुंच जाएंगे। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले मैं 3-4 विंडो ओपन करता हूं। कंट्रोल एक्स के साथ 2, कंट्रोल एक्स 2, कंट्रोल एक्स 2। आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने 4 विंडो ओपन किया। अब मुझे डायरेक्टली सिंगल विंडो पे जाना है तो सिंपली कंट्रोल एक्स के साथ आप 1 प्रेस करेंगे तो सिंगल विंडो पे पहुंच जाएंगे। तो अभी मैंने आज देखा कि ये 4 विंडो जो मैंने ओपन किया था वो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में है। इस तरह से आप अगर आपका 4 विंडो वर्टिकल डायरेक्शन में है तो उसे भी आप सेम कमांड से कर सकते हैं। तो चलिए मैं वो भी देख लेता हूँ। Control X 5, control X 5, control X 5। अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके पास 4 वर्टिकल विंडो ओपन है। तो इसको आप क्लोज करना चाहते हैं तो आप फिर आप उसी तरह से कंट्रोल एक्स 0 करेंगे, अगेन आप कंट्रोल एक्स 0 करेंगे। अभी भी आपके पास 2 विंडो ओपन है वर्टिकल डायरेक्शन में, कंट्रोल एक्स 0। तो अगर आपका विंडो वर्टिकल डायरेक्शन में है तो भी आपका एक शॉर्टकट की है सिंगल विंडो पाने के लिए कंट्रोल एक्स 1। तो सबसे पहले हम कंट्रोल एक्स 5 कर लेते हैं। अब यहाँ पर मैंने 4 विंडो ओपन किया है वर्टिकल डायरेक्शन में। अब मुझे डायरेक्टली सिंगल विंडो पे आना है तो कमांड होता है कंट्रोल एक्स के साथ आप 1 प्रेस करेंगे तो आप सिंगल विंडो पे पहुंच जाएंगे। तो कहने का मतलब ये हुआ कि आपका डबल विंडो, एक से ज़्यादा विंडो, अगर आप 3-4 विंडो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में ओपन है या वर्टिकल डायरेक्शन में ओपन है, इससे फ़र्क नहीं पड़ता है। कमांड आपका एक ही है, जो शॉर्टकट की है वो एक ही है। आपका कंट्रोल एक्स के साथ आप 1 प्रेस करेंगे तो आप सिंगल विंडो पे पहुंच जाएंगे।
नेक्स्ट हमारा है जंप इन मल्टीपल विंडो।
अभी आप देख पा रहे हैं कि आपके सामने सिंगल विंडो ओपन है। अगर आपने एक से ज़्यादा विंडो को ओपन किया है, आपके पास 3, 4, 5 विंडो ओपन है, तो आप किस तरह से उस विंडो पे मूव कर सकते हैं, उस विंडो पे आप जंप कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप 3-4 विंडो ओपन कर लें। तो उसके लिए आप Ctrl X2 का इस्तेमाल करेंगे। Ctrl X2, आपने यहाँ पे सेकंड विंडो ओपन कर दिया। अगेन आप Ctrl X2 press करेंगे तो आपने थर्ड विंडो ओपन कर दिया। अगेन आप Ctrl X2 press करेंगे तो आप यहाँ पे 4 विंडो आपने ओपन कर दिया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं इजीली कि आपने 4 विंडो ओपन कर दिया है। अभी आप देख रहे हैं कि आपका कर्सर जो है वो फोर्थ विंडो पे है और आप चाहते हैं कि आप थर्ड विंडो पे, सेकेंड विंडो पे और फर्स्ट विंडो पे मूव करना, जंप करना। तो इसके लिए कमांड होता है ऑल्ट होम। आप ऑल्ट के साथ होम बटन को प्रेस करेंगे। तो चलिए हम ऑल्ट के साथ होम बटन को प्रेस करते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका कर्सर जो है वो थर्ड विंडो पे मूव हो चुका है। अगेन आप प्रेस करेंगे ऑल्ट होम तो आप देखिए सेकंड विंडो पे आ चुके हैं। अगेन आप प्रेस करेंगे ऑल्ट होम तो आप फर्स्ट विंडो पे पहुंच चुके हैं। अगेन आप ऑल्ट होम प्रेस करेंगे तो आप फोर्थ पे आए। अगेन आप प्रेस करेंगे तो थर्ड विंडो पे आए। अगेन आप प्रेस करेंगे ऑल्ट होम तो सेकेंड विंडो पे। अगेन आप प्रेस करेंगे ऑल्ट होम तो आप फर्स्ट विंडो पे पहुंच चुके हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आप अगर ऑल्ट होम प्रेस करते हैं और आपका एक से ज़्यादा विंडो ओपन है, तो अगर आपका विंडो कर्सर फोर्थ पे है तो मूव हो रहा है, फोर्थ के बाद थर्ड, थर्ड के बाद सेकेंड, सेकेंड के बाद फर्स्ट विंडो। अगेन आप उसको ऑल्ट होम प्रेस करते हैं तो फर्स्ट से वो डायरेक्ट मूव हो रहा है किस पे, फोर्थ विंडो पे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अभी आपका कर्सर जो है वो फर्स्ट विंडो पे है, तो ऑल्ट होम प्रेस करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपने मूव हो गया ये फोर्थ विंडो पे। अगेन आप फिर प्रेस करेंगे ऑल्ट होम तो इस तरह से आप थर्ड विंडो पे मूव कर चुके हैं, जंप कर चुके हैं। अगर आप चाहते हैं कि मेरा कर्सर जो है वो फोर्थ विंडो पे है और फोर्थ के बाद ये डायरेक्टली फर्स्ट विंडो पे आ जाए, तो इसके लिए कमांड होता है ऑल्ट इंड। आप ऑल्ट के साथ इंड बटन को प्रेस करेंगे। तो चलिए मैं ऑल्ट के साथ इंड बटन को प्रेस करते हैं। अभी मेरा कर्सर आप यहाँ पर देख सकते हैं वो फोर्थ विंडो पे है। आप यहाँ प्रेस करेंगे alt end, alt end press करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ईजिली कि मेरा कर्सर जो है वो फर्स्ट विंडो पे मूव हो चुका है, जंप कर चुका है। अगेन आप प्रेस करेंगे ऑल्ट इंड तो ये देखिए सेकंड पे आया। अगेन आप प्रेस करेंगे ऑल्ट इंड तो ये आपका थर्ड विंडो पे मूव हो चुका है। और अगेन आप प्रेस करेंगे ऑल्ट इंड तो ये फोर्थ विंडो पे मूव हो चुका है। अगेन आप प्रेस करेंगे ऑल्ट इंड तो ये फर्स्ट विंडो पे। मतलब यहाँ पे हो रहा है कि अगर आप ऑल्ट इंड को प्रेस कर रहे हैं तो फोर्थ से डायरेक्टली मूव कहाँ हो रहा है, फर्स्ट विंडो पे। अगेन उसके बाद सेकेंड विंडो, उसके बाद थर्ड विंडो, उसके बाद फोर्थ विंडो।
तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि जब आप ऑल्ट इन का प्रेस करते हैं तो डायरेक्टली क्या हो रहा है कि फोर्थ से डायरेक्टली वन विंडो पे, फर्स्ट विंडो पे मूव हो रहा है। फर्स्ट के बाद सेकेंड, सेकेंड के बाद थर्ड, थर्ड के बाद फोर्थ विंडो पे। लेकिन ऑल्ट होम के केस में उल्टा होता है। अगर आपका कर्सर फोर्थ विंडो पे है और आप ऑल्ट होम का प्रेस करते हैं तो ये फोर्थ के बाद डायरेक्टली थर्ड पे जाएगा, थर्ड के बाद सेकेंड पे, सेकेंड के बाद आप फर्स्ट पे। और लेकिन ऑल्ट इन के केस में क्या हो रहा है कि अगर आपका कर्सर फोर्थ विंडो पे है तो ये मूव होगा, जंप होगा सबसे पहले फर्स्ट विंडो पे, फर्स्ट के बाद सेकेंड, सेकेंड के बाद थर्ड, थर्ड के बाद फोर्थ। तो इस तरह से आप अगर आपने एक से ज़्यादा विंडो ओपन कर रखा है और आप मूव करना चाहते हैं अपने विंडो पे आप जंप करना चाहते हैं तो आप इस कमांड का यूज़ कर सकते हैं।
तो ये थे कुछ basic commands in epsilon editor. उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर आपका कोई सुझाव, कोई क्वेश्चंस, कोई क्वेरी हो तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट्स करें। अगर ये वीडियो आप सभी को पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि मैं टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियोस लाता रहता हूँ। Thanks for watching, have a nice day, take care.